हाई एवरीवन वेलकम टू मैं चैनल आज मैं बना रही हूं सिंपल एंड बेसिक केक जो आपके घर में सारी सा मगडी होगी उससे आप हाराम से बना सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं कि सबसे पहले हम ले रहें एक कप मैदा वन वे फोर्थ कप घी वन वे फोर्थ कप मलाई दूद वाली और वन वे फोर्थ कप पिसी वह चीनी और एक चुटकी खाने वाला सोदा मैंने बेकिंग पाउडर का यूज नहीं किया है चलिए स्टार्ट करते हैं अब हम लेंगे यह गी हमें गी और इस मलाई को एक बॉल में डाल करके अच्छे से मिक्स करना है यह देखिए मैं डाल ले हूं यह मेरी घर की बनी हुई मलाई है और घर का ही बना हुआ गी भी है इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है आपको यह टेस्ट बाजार के बनने वालों केक में भी नहीं मिलने वाला इतना ओरीजिनल इसका टेस्ट आता है मैं चीन मीठा कम खाते हूं उसलिए मैं कम चीनी डाल लही हूं अब भी एक कप मैदा में मेरा इतना चीनी है आप अपने हिसाब से मैदे चीनी और सब कुछ की क्वांटिटी बढ़ा करें के ज्यादा बना सकते हैं दीखिए कुस देर के मिलाने के बाद यह इस तरह से हो ज डाल हमें इसे अच्छे से चान लेना है ताकि इसमें को जरा सा भी लुंस बचा हुआ नहीं रहे हो वहाँ केक खराब कर सकता है और इसी में मैं डालने वाली हूं अपना बेकिंग सोडा मैंने बेकिंग पाउडर का इस्तमाल नहीं किया है और हमें इसे अच्छे से छान लेना है यह देखिए ओ शिट मैंने गंदा कर दिया मुझे बरे बरतर में करना चाहिए था आप यह बिब को फि मैदा एड़ करेंगे एक बार में पूरा मैदा एड़ करने की गलती बिल्कुल भी नहीं करें आपको ध्यान रखना है कि आपको इसमें धीरे-धीरे करेके मैदा एड़ करना है यह देखिए अगर आप भी लोगों में से हैं जिनें बाहर के के क्रीम पसंद नहीं आती तो आप इस तरह से के जरूर बनाके एक बार खाई आपको बहुत अच्छा लगने वाला है मैं इसमें अपना एक कप मैदा एड़ कर दूंगी आपको देखके जरूर लगड़ा होगा करें यह तो बहुत जादा हो गया है पर ऐसा बिल्कुल नहीं है यह मिल करके बहुत अच् के हिसाब से कर लेंगे मैंने यह मलाई वाला दूट लिया यह वह फूर्थ कप है आप चारा मातरा में केक बना रहे हैं उसकी इंग्रीडियंट को बढ़ा करके सेंप्रोसेस फॉलो करके बना सकते हैं यह देखिए अब मैं इसे अच्छे से मिलाना है एक्दम अच्छा और स्मूथ पेस्ट बनाना इसमें कोई भी लंप्स नहीं रहना चाहिए तभी हमारा केक अच्छा और स्पंजी बनेगा मैं इसमें रोजवाटर टकर रही हूं परोपर कंसिस्टेंसि हो गई है के बैटर की अब हम चलते हैं इसको बेग करने के प्रोसेस में, ये दीखिये, मैंने लिया है कुकर, मैं ओवन में नहीं बना रही है, इसे, मैं डालूँगी घी, और इसे अच्छे से चारो साइड लगा दोगी, ऐसा करने से, जब ये केक बन के तीयार होगा, कुकर के बेश से वो चिप केड़ा नहीं, औ और यह मैं डस्ट कर रही हूं चलारासा मैदा एक तरह से यह आप सोच सकते हैं यह बटर पेपर का काम करेगा ऐसा कर देने से आप यह प्रोसेस करना बिलकुल मत भूलिए यह बहुत जरूरी है कुकर में केक बनाते वक्त मैं अब इसमें डालूंगी अपने बैटर को मैंने यह देखिए डाल दिया और जब एक और बात जब केक बन जाए तो उसे गरम निकालने के बिलकुल कोशिस नहीं करें कुकर को ठंडा होने दें फिर वो खुद बखुद निकल जाएगा देखिए मैंने इसे प्रॉपर एक इसे बेस में कर लिया है इसे अच्छे से करके और मैं इस कुकरी के सीड़ी के निकाल दूंगी और रबर लगा रहने दूंगी मैं बस सिर्फ सीड़ी निकाल लूंगी और यह देखिए मैंने इसे डाल दिया है गैस पर अप लो फ्लेम पे उसे पकने दें और यह आफटर 40 यह देखिए केक के प्रॉपर लोग और इसका चारो और किनारा देखिए यह खुद कुकर से साइड होके निकल गया मैं दिखाती हूं यह प्रॉपर पकाए है कि ने मेरा तूठ पी साफ निकल गया अगर इसमें जरासा भी लगा रहता है तो आपका केक नहीं बना यह रहा उसका सामने से लुक और मैं इसे पलट के दिखाती हूँ मैंने इसे पलट दिया है वो तो और भी आसम लुक दे रहा है ओ माइगाद यह देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी केक बनाएं मैं बताने सकते हूँ कितना अच्छा इसका टेक्स्चर है और एकदम बिना एग के बिना ओवेन के एकदम ही आसान सी रेसिपी है आप जरूर एक बार ट्राइ कीजिए और यह देखिए लुक ओ मुझे तो फिर से खाने का मन कर रहा ह दिखें मैं दिखारी में कितना स्पंजी बना थैंक्यू मेना वीडियो देखने के लिए